स्वागत आपका में हूँ आपके साथ आशीष चतुरवीदी नमस्कार में हूँ आपके साथ वरुन दुबे और इस शो में हम आपको 20 दंदा ट्रेडिंग के आइडास बताएंगे लेकिन उसके पहले एक बार ग्लोबल संकेश समझ देते की कि इस तरह के देखे जा रहे हैं यूएस के मार्केट अगर आप देखेंगे तो काफियत तक वहाँ पे मिला जूला कारोबार था सबसे पहले गिफ्ट निफ्टी देख लीजेगा आज एक बांस बैक दिखा रहे करीब 34 पॉइंट के आसपास की तेजी है डाओ जोन्स नास्दक एस नपी इनको आप देख ये एक अच्छा संकेत है वैसे तो हमारे मार्केट के कल में देख रहा था स्मॉल कैप, मिट कैप जिस तर से मार्काट मची है वहाँ पे 15-15-20-20% की गिरावाट काफी सारे चोटे मजोले या फिर मिट कैप स्मॉल कैप स्टॉक्स में देखने मिली इसके चलते काफी सारे या फिर ट्रेडर्स का confidence जो है वो काफी कम हो चुका है तो देखते हैं इसका follow-up impact आज कितना देखने मिलता है क्योंकि खासकर काफी सारी सरकारी कम्पनिया थी जहाँ पे कल गिरावट देखने मिली हमारे लिए एक संकेत आज अच्छा है और वो है CPI और IIP का आकड़ा CPI नीचे आया है हलाकि 5.1% के आसपास जादा अगर आप देखने तो लोगों का आनुमान ता उसके आसपास याया है IIP अगर आप देखने तो आपे माहिन अदर माहिने मतलब नमबर के मुकाबले डिसमबर में अगर आप देखने मिले तो दोनों संके CPI IIP के हमारे लिए प्रश्चान में कारुबार कर रहे हैं, तो मिक्स क्यूज है, स्टॉक स्पेशिक एक्शन जाली रहेगा, वहीं पर हमारी नज़र है, मिक्स्ट क्यूज हैं, फिलाल स्टॉक स्पेशिक एक्शन पर रज़र रखे चलेंगे, लेकिन कल की आई है, भारी गिरावट और वरुन मुझे तो उमीद है कि आज बाउंस बाउंस की, गिरने का कोई रीजन नहीं है, बाउंस बैक होगा की नहीं होगा आशिश यह तो पता अब आज आता है कि कल आता है, यह सिफ टाइम बताएंगा, लेकिन अगर आपके पॉटफोली में क्वालिटी स्टॉक है तो घपराने की कोई आवशकता नहीं है, शुरूआत कर लेते हैं हमारी पहली काटिगरी के साथ कैश की काटिगरी होती है, और नतीजों के आधार प अगर आप देखें तो 51 करोड का एकमुष्ट मुनाफा था, तो अगर आप उसको अजस्ट करके देखेंगे तो इस बार भी अच्छी ग्रोथ देखने को बिली है, आए 24% बड़ी है और मार्जिन पिछले साल की तरह बिल्कुल 13.6% पर स्तिर देखने को बिले है, खरीदा यहाँ पर आप खरीदारी करके चल सकते हैं, 700 के लेवल के लिए, 674 का आप स्टॉप लॉस रखेगा, कम्पनी के नतीजे अच्छे हैं, आए में 6.5% की बड़ोती है, मार्जिन 14.8% से बड़के 15.6% पर आए हैं, मुनाफे में 5% के आसपास की बड़ोती हुई है, इसके जितने भी नाम हमने आपको इसके पहले बताये थे, कि ये शामिल हो सकते हैं, उसमें GMR Airport का नाम नहीं था, ये एक सप्राइड एलेमेंट बनके आया है, तो मेरे ख्यासे, आज इस स्टॉक में अच्छे कासी तेजी हो सकती है, GMR Airport में कीजेगा खरीदारी GMR Airport ये स्टॉक के फोकेस रिखेंगे अच्छा, फ्यूचर्स के आदार पर स्टॉक में चुन रहा हूँ, कोल इंडिया जहां पर आपको करनी है खरीदा जी, कल नतीजों से पहले अगर आप देखे तो स्टॉक में पांच परसंट का करेक्शन आ गया है, हाला कि पिछले 6 म मेने में, कल 5% लोड़का है, अब नतीजे अगर आप देखे तो हर आधार पर आपको काफी बढ़िया देखने कुम्बले है, कैसे भी कंपारिजन करके देखे तो नतीजे अच्छा है, और तीसरी तिमाई में अब तक का लिस्टिंग के बाद से सबसे बड़ा मुनाफ़ा कंपरिये ने दर्च किया है, एफसे की तुलना में अगर आप देखे तो ई-ॉक्षन का जो प्रीमियम है, वो काल्कुलेशन के लिहाद से 117% आ रहे हैं, अपने आप में नतीजे काफी वजबूत है, और कल की गिरावट अटलीस रिकावर होनी चाहिए, तो फ्यूचर में अगर सिर्फ एक सेक्टर रहा है, जिसने बजार को सहारा दिया, होल्ड करके रखा होता, आई-टी सेक्टर, अब आई-टी पैक में से काफी सारे स्टॉक ऐसे हैं, जहाँ पर आपको स्टेंट देखने कुमल रही है, एल्टी टी टी इस भी रिडार पर रहा है, एल्टी आ और स्टॉप लगाएंगे एक सु पिच्चासी रुपे का, चले मेरे तरफ से ऑप्शिन्स में है, जे एस्पेल, जिन्दल स्टील पावर, यहाँ पे पूट ऑप्शिन खरीदना है, यानि कि आपको मंदी करनी है, साथ सो चालीस का पूट ऑप्शिन खरीदना है, तीस पूर्स है, इसके लिए आज हो सकता है, थोड़ा बहुत प्लेशर इस पे देखने मिलेगा, साथ सो चालीस का पूट ऑप्शिन खरीदना है, तीस रुपे के लख्ष के लिए, बीस रुपे का रखिएगा, स्टिक स्टॉप लगाएंगे अगली हमारी काटिगरी है, टेक् टेक्निकली स्टॉक मुझे पसंदा रहा है, और शायद यह पहली बारी स्टॉक का जिकर कर रहा हूं, चारजार कोड़ से प्लस के मार्केट काप वाली कंपनी है, क्रिलोस का न्यूमाटिक, यहां पर आपको करनी है खरीदारी, टेक्निकल स्टॉक्चर मुझे काफी इंट बढ़ते हमारी अगली काटेक्री के और जो कि है फंडा पिक, तो फंडा पिक के लिहाद से देखे कंपनी में ने चुनी है, कारूबल यहां पर आपको अगले तीन महीने का व्यू बनाकर निवेश करना चाहिए, ग्यारा सो पच्पन रुपे तक के जो टागेट्स हैं, आ नाफे की भी ग्रोथ काफी अच्छी है, तो ग्यारा सो पच्पन के रसल इसमें करनी हैं आपको खरीदारी, मेरे तब से फंडा पिक, एजबे कार्ट्स खरीदारी कीजिएगा, 735 के लिवेल के लिए 707 का स्टॉप लॉज रखना है, LIC ना अपना हिस्सा इसमें बढ़ाय है, 3.01 lakh shares जो है वो खरीदे है, 4.99% से हिस्सा बढ़ा के 5.02% किया है, 9 फरवरी को उपन मार्केट के जरीए हिस्सेदारी खरीदी गई थी, तो इसके लिए लगता है मुझे, SBA कार्ट में आज तेजी हो सकती है, निवेश का स्टॉक है L&D खरीदारी कीजिएगा, अगले L&D को अपने पोर्टफोलिय में रख लीजेगा, L&D को रखिए अपने पोर्टफोलिय में और निवेश के लिए आज से स्टॉक मुझे पसंद आ रहा है, सेल, लेकिन ये एक कंडिशनल बाय होगा, सेल में आपको तब खरीदारी करनी है, जब आपको थोड़ा सा नीचे म मिलें, जैसे मिसाल के तोर पर आज मैं उमीद करके चल रहा हूँ कि यहां पर आपको एक करेक्शन देखने को मिल सकते हैं, क्योंकि नतीजे जितने फोरकास्टेटेटेश से काफी कमजोड देखने को मिलें, और फिलाल कल दिक्कत की बात है कि 8% नतीजों से पहले खरिदारी करके चलें, क्योंकि डुमेस्टेटेटील स्टोरी काफी स्ट्रॉंग है, भारत में आपको टाटा स्टील पसंद आता है, तो वहां पर भी खरिदारी कर सकते हैं, लेकिन फिर से कह रहा हूं कि नीचे मेरे तब यहां पर आपको करनी है खरिदारी, बढ़ते हमा पर आप देखें तो पिछले साल की उकाबले 34% की ग्रोध देखने को मलें, और मारिजिन 15% से बढ़कर 20% के हो गये हैं, तो आपको करनी है खरिदारी 375 का टागेट 358 का स्टॉप लॉस, खबरों के दब मेरा स्टॉक है आर्वेनल खरिदारी कीजेगा 237 के लेवल के आर्वेनल में लेकिन स्टॉप लॉस टॉट्विंडेट का काफी स्टॉप लॉस की तरफ पहला स्टॉप में चुन रहा हूं बनारी अमान शुगर्स यहां पर अगर आप देखें तो नतीजों का इंपक्ट है, अच्छा सिफ आयका खड़ा इसा है जो थोड़ा सा कम है व मामूली सा मनाफ़ा दर्च किया है, अपने आप में बड़ी बात है, 265 का टागेट 200 रुपे का स्टॉप लॉस और आखरी स्टॉप के में लिए संसेरा है, यहां पर आप करिये खरीदारी, अच्छी बड़त यहां पर देखने को में मनाफ़े में 55% की 1040 का टागेट 990 का स्टॉप लॉस, मारे चवर में पहला स्टॉप के पार्क होटल कली लिस्ट हुआ है, लेकिन आज आपके लिए ट्रेडिंग के मौके बन सकते है, 210 के लेवल के खरीदारी करना है, 199 का स्टॉप लॉस रखेगा, पंट्स ने कल खरीदारी की है, कॉर्ण मूचल फंड ने 93 ल सकता है, और आखरी में खरीदारी कीजिए, 137 के लेवल के लिए 130 का स्टॉप लॉस रखना है, कामपनी ने तिलंगाना में आने वाले होटल के लिए लाइसेंस करार किया है, तो इसका इंपक्ट आपको देखने मिलेगा, और के वल इस ख़बर के चलते, लेमें आज आप हम, तो चलिए जो 20 स्टॉक्स हैं, इनकी फोकस लिस्ट होगे है, त्यार, और अगर आपने कोई भी स्टॉक क्या कोई भी लेवल मिस कर दिया है, तो पहले आप जल्दी से देखे, रीकाप कैश का स्टॉक के मिलिस्ट में, तिलक नगर इंडिस्ट्री, स्कोल इंडिया के फूचर्ज में करनी है खरीदारी और कोफोर्ज में खरीदेंगे कॉल आप्शन, टेक्निकली पसंदार है किरलोस का न्यूमाटिक, फंडामेटली कैरसल, यहाँ पर तीन महीने का व्यू बन सबसे आदा है, टेक्निकल तोर पर किरलोस का न्यूमाटिक खरीदारी करेंगे 720 के टागेट के लिए, कैश में खरीदारी करना है, एलगी एक्क्योपमेंट में नतीज़े आया है, स्टॉक में तेजी हो सकती है, फ्यूचर में जी अमार एरपोर्ट में करनी है, खरीदारी आप्शन में JSPL 740 का पूट आप्शन खरीदना है, कुछ नेगेटिव न्यूज आती हुई, टेक्निकली JNFC कमजोर लगता है, फंडमेंटल या SBI कार्ड में खरीदारी करना है, LIC नहीं यहाँ पर हिस्सा बढ़ाया है, निवेश करना है LNT में 3700 के लेवल के लिए, पूट खईदारी कीजेगा, 90 के लेवल के ले 85 का स्टॉप लॉज रखता है, MECI Global Standard Index में शामिल हो रहा है, एक सप्राइज नाम सामने निकल के आया है, इसके चलते स्टॉक में तेजी हो सकती है चलिए हमने आपको इस टॉक्स तो बता दिये हैं, लिखिन कल के कोहराम के बाद, खासकर मिट कैप और स्मॉल कैप में जिसना से धुलाई हुई है, क्या आज मंगल होगा या फिर, आज फिर बजने वाली है बैंक, हालत खराब भी हो सकती है, एक follow-up sell-off भी आ सकता है, क्यूस काफी सारे हैं, ग्लोबल भी और लोकल भी जहां पर हमारे CPI और IIP के आकड़े भी आए हैं, तो इन सब का विशलेशन करने के लिए सीधे चलते हैं, शेर बादार लाइब में जहां पर अनिल सर और दिप और Small Caps का, क्या आज समलना है या फिर वापस फिसलना है, कहां पर रखने नजर, नतीजों का भी रियक्शन आने वाला है, आए करते हैं, शुरात